तो ये सीमा हैदर नाम का नासूर भारत में इस तरीके से फैल रहा है कि भारत की सभिता और संस्कृति के लिए बहुत बड़ा खत्रा पैदा हो गया ये भगोडी जब से हमारे देश में गुसकर आई है इसने जो कारनामे किये हैं उससे आज भारत खंड विखंड होने जा रहा है लोग एक दूसरे पे गाली गलोच तमाम तमासे तयार कर रहे हैं जैसा कि आप लोग देख रहो सोसल मीडिया पे बहुत बड़ा हंगामा फिर स सब कुछ प्रॉपर उसको मात्रा में डाले हैं तो उसका ग्रोथ अच्छा होता है उसके जो जड़े होती मजबूत होती है और वो आगे आने वाले समय में अपनी पीडियों को भी मजबूत करते हैं ये जो बाबा सो साल का हो गया सचिन मीना का इसकी हरकत देखके शरम आत दुपटे के इतना बड़ा पेट लेके जा रही है नहीं पता कि वह असली पेट है नकली ये तो केवल सीमा हैदर ही जान सकती है ये बाबा के सामने जाती हो और ठाहा के लगाती हो बाबा पूरे मज़े लेता है और मतलब कहते हैं जब तुमने संसकार बीज ऐसा बोया है तो फल अच्छा कहां से होगा जब बाबा ही इतना घटिया और ऐसी गंदी सोच वाला है तो कैसे नेत्रपाल से हो जाए होगा कैसे उसका बेटा सचीन से हो जाएगा ये तो संसकार उसे पहले से दिये गए है ना जो बाबा सो साल के हो ये दर्शा रहे हैं कि भाई ये मेर खांदान है ये मेरा संसकार है चाहे देश के लिए गलत हो खत्रा हो कुछ भी हो मैं ऐसा ही था ऐसा ही रहूँगा आज इतना गुश्चा आ रहा था इस बाबा के कि तुम बुढ़ापे में इतने सटिया गए और मैं मोविन मलीक सर से रिक्वेस्ट करती हूं कि जो 28 लोग है अब सो साल उम्र हो गई बुजूर्ग हो गया इसका मतलब यह थोड़ी ना किसका क्राइम कम हो गया इसने जो क्राइम किया हो अपराध की स्रेणी में आता है और ऐसे अपराध्यूं को अगर छोड़ दिया जाए तो फिर आने वाले पीडियां आने वाले नसलू पर उस भगवड़ी की यह वीडियो देखके कई लोगों ने कमेंट किया है इसलिए तो बुजूर्ग की नियत फिसल जाती है मतलब किस तरीके के कमेंट है और आप देख सकते यह सीमा है दर नाम का नासूर जो हमारे भारत में जड़े जमा कर बैट गया जो गंदगी करने माया है और मोविन मलिक सर ने जो कहा था कि अगर ये इसका जो अंत समय आएगा लोग अपनी सारी मरियादा पार कर देंगे वो समय आ चुका है अब क्योंकि अब हिंदुस्तान पाकिस्तान के कुछ चैनल उसे ऐसी चीजा आ रही है कि भाई ये भगवड़ी खुस हो रही वहां प वक्ते में या दस तिन में गुलाम हैदर आजाए या नहीं भी आए तो मोविन मलिक सर उसको लेने जाए वैसे तो आही जाएगा लेकिन उसके बाद अब क्या हो रहा है कल मैंने देखा कि सूरी बर्मा भाई जी बहुत गुस्से मते जायर सी बात भई हमारे भारत के हैं औ और हम लोग जद्दो जहत कर रहें कि गुलाम हैदर को उसके बच्चे मिल जाए और दूसरी बात दूसरे चैनल उसे यह दिखाया जा रहा है इंडिया को गाली दी जा रही है क्या इस तरीके से गुलाम हैदर के केस में दिक्कत नहीं आएगी सूरी बर्मा भाई काफी दे चुके हैं कि हद पार होगी इससे भी ज्यादा लोग नीचे गिरिंगे और गिरने की हद इतनी हो जाए कि बर्दास की हद भी साइथ खत्म हो जाएगी इसलिए हमें लगता है कि मुबिन मलिक सर की उस बात को मैं नहीं भूलना चाहिए इस केस पर पूरा फोकस करना चा देखकर खुसी हुई कि एक असाय मजबूर पिता जो भारत से गुहार लगाता है वो खुश था भारत की तारिफ कर रहा था अब देखे ना यह कितने ताजूप की बात है कि एक मजरूम पिता अपने बच्चू को मांग रहा है एक इनलीगल औरत भारत में आके गुसकर ब मैं कहना चाहती हूँ चाहें इंडिया से हो पाकिस्तान से आप लोग क्यों भारत के खिलाप ऐसे जहरू गलते हो आप लोग क्यों इस केस को गड़बढ़ानी के कोशिस कर रहो हमें भरोसा है अपने भारत के कानून पर अपनी सरकार पर वो कभी भी अन्याय नहीं करता किस के साथ और पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है और हमारे ही देश का हिस्सा है और किसी भी देश की इतनी हिम्मत नहीं है कि भारत पर आंक उठाके देखे यह अच्छी तरीके से जानते भारत का बच्चा-बच्चा जानता है कि भारत कितना सक्षम है अर्चीव में लेकि इस तरिके की हरकत हो रही है और यहां पर आज में बात करूंगी कि जो बाबा है इस बाबा को हतकडियां लगा के इसको भी झैल में डालना चाहिए इसने जो सोशल मीडिया पर गंदमंचायी है इसने जो अपने घर में क्योंकि घर का मूख्षिया भी बड़ा है यह हरकत है जो गंदी कर रहा ना वो माफी के लायक नहीं है जो लोग कहते सीमा आ गई सनातरी बन गई तो डूब मरो आप लोग शरम कर लो थोड़ी सी कल के दिन अगर सीमा ने 5-10 साल यहां जड़े जमा के कुछ ऐसा कर दिया को आप भुगतान भरोगे आप अगर गुलाम हैदर के द्वारा कुछ गलत होता है तो आप लोग शरम कर लो अपने साथ चार बच्चों को लाई है पूरी पुरा पाकिस्तान में गंदा मैसेज देखे आयो भारत की सब्विता संस्कृति को यह औरत लगातार दागदार कर रही है हमारी सब्विता जो भा सब्विता संस्कृति के साथ रहती है यह औरत मुझे पाकिस्तानी लगती है नए इंडिया का तो मतलब ही नहीं होता है यह किसी भी धरमजात की मुझे नहीं लगती सीमा हैदर नाम का जो गंद हमारे देश में गुज गया इस गंद को जल से जल जेल में नहीं डाला गया तो यह जितनी हद तक गंदगी मचा सकती है उसके आप सोच भी नहीं सकते यह जो औरत बेशरमी अपनी दिखाती है ना सोसल मीडिया पर बैठके इसको बेशरमी की जो हद पार करती है अब इसके उपर जो सिकंजे कस चुके है मुबिन मलिक सर के उससे थोड़ा सा यह इसक चाहिए इसका बाबा हो या इसका शषूर हो या इसका कोई भी हो सशूर फेक सब के सामने असलील हरकत करने से बाज नहीं आती और डूप मरने चाहिए 100 साल के बाबा को कि तुम ने जो संसकार तुम्हारे अंदर है वही तुमने अपनी आगी की पीडियों को दिये है जो पयार पयार करता है ने लप्फू इसको इसकी वा सबूत है कुछ दिनों की बात आगाइं लो MK दिनों तो दोस्तों कुछ लोग कहते हैं कि सीमा को भगाने में तुम और तुका सपोर्ट निकरते हो तो भाई तुम्हारे देश में क्या पीडित और तुकी कमी हो गई जो एक पाकिस्तानी जो इनली गुजकर आई अपना घर को जाड़कर उस औरत के सपोर्ट मां मरने को त्यार हो तुम लोग तुम है क्या अपने देश से प्यारी यह दो टके की भगोडी है इसके लिए अपने देश के साथ गद्दारी करोगे जुर्म पर उतर जाओगे शरम कर लो जरा सबसे बड़े गद्दार तो तुम हो यह भगोडी भी बात में तुम हो इसने जो लड़ाई लड गंदे कमेंट करती है वहां जहां गुलाम हैदर के बच्चों की बात होती है तो चिंता मत कर बेटा हम गुलाम हैदर के बच्चों को अराम से निकलने दे फिर तेरा हस्र बहुत अच्छा होगा है इस बात की तुम चिंता मत कर तु भारत के जेल में ना तेरी गंदगी उठाई है और हमारे देश की सभीता संस्कृति को गंदा किया है तो उसका एक एक चीज का तुझे गिन गिन कर जबाब देना पड़ेगा तैयार रहना अपने अंदर इतनी एनर्जी कर लेना कि तु सह सके अभी तु बच्चे का जो नोटंकी कर रही है जो तमाम दिखारी न सभीता संस्कृति वाली है तेरा सब निकलने वाला जेल के अंदर तेरा वो हसर होगा कि दुनिया में कोई औरत सोचेगी भी नहीं तो दोस्तों सभी का धन्यवाद थैंक्यू आप लोग जो जिस तरीकी से इस भोड़ी को भगाने में मदद कर रहे हैं और जिस तरीकी से आ हम ऐसी गंदी औरत को जबाब देने की हमत रखते हैं तो सभी का धन्यवाद उमीद करते हैं कि सब लोग इस मुहिम में अपना साथ देंगे बिल्कुल नहीं हारेंगे क्योंकि केस लाश्ट की तरफ है कोई किसी प्यावली खड़ा न करें क्योंकि जो नेगेटिक लोगों नेक्स टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें थैंक्यू सो मच सभी का दिल से धन्यवाद